तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो जिस मूवी को हम आज एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम है City Of God. इस फिल्म में हम आपको ले जाएंगे रियो डी जेनेरियो के एक ऐसे शहर में जहां हर गली, हर चौक, हर एक बस्ती अपनी कहानी सुनने के लिए बेकरार है। यहाँ हर एक इंसान अपने सपने, प्यार और दुश्मनी के जंग में उलझा हुआ है। तो कहानी की शुरुआत में हमें शहर के नौजवान लड़कों का एक गैंग दिखाया जाता है जो कि एक मुर्गी को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे। तभी पुलिस वहाँ आ जाती है और बीच में होता है एक लड़का जिसका नाम है बुस्केप। गैंग के लोग बुस्केप को उस मुर्गी को पकड़ने कहते हैं। बैकग्राउंड में हमें नरेटर की आवाज सुनाई देती है और ये नरेटर है बस्केप, जिसे एरिया के लोग Rocket के नाम से जानते हैं। यहाँ बस्केप बोलता है ये City Of God है, यहाँ जो भागता है वो पकड़ा जाता है और जो रुकता है वो भी पकड़ा जाता है। यहाँ बस्केप गैंग की हिस्ट्री को बताने के लिए हमें फ्लैशबैक में ले जाता है। ये समय है उन्नीस सौ साठ का, जब ब्राजीलियन गवर्नमेंट बहुत कम संसाधन के साथ गरीब लोगों के लिए एक नया हाउसिंग प्रोजेक्ट लाई थी, जिस प्रोजेक्ट का नाम है फबेला। गवर्नमेंट इन लोगों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती थी, इसलिए यहाँ के लोग एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट की कमी की वजह से क्राइम और नशे में पड़ जाते थे। ये इलाके में चोरों का एक गैंग होता है जिसमें तीन लड़के हैं, शैगी, क्लिपर और बस्केप का बड़ा भाई गूस, जिनके गैंग को फेवेला में लोग टेंडर ट्रायो के नाम से जानते हैं। ये लोग अमीर लोग को लुटते हैं और अपने गरीब बस्ती में पैसे बांट देते हैं। यहीं हमें एक छोटे लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम है लिटिल डाइस, जो टेंडर ट्रायो को बहुत बड़ी होटल लुटने के लिए मनाता है, जिसकी बात पर टेंडर ट्रायो एग्री हो जाता है। लेकिन वो एक शर्त रखता है, वहाँ सिर्फ ये पैसे लुटेंगे लेकिन किसी भी इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अब ये तीनों होटल लुटने के लिए अंदर जाते हैं और लिटिल डाइस को निगरानी करने के लिए बाहर ही खड़ा कर देते हैं। थोड़ी देर बाद लिटिल डाइस खतरे का झूठा सिग्नल देता है, जिससे तीनों होटल से भाग जाते हैं। यही मौका देखकर लिटिल डाइस होटल में जाकर वहाँ के सभी लोगों को शूट कर मार देता है, ताकि इन सभी का मर्डर का इल्जाम टेंडर ट्रायो गैंग पर आ जाए। दूसरी तरफ टेंडर ट्रायो होटल से एक कार चुराकर भाग जाते हैं, लेकिन इन तीनों में किसी को भी कार चलाने नहीं आती थी और ये तीनों कार को ले जाकर एक बार में ही कहीं ठोक देते हैं। इस एक्सीडेंट से क्लिपर बुरी तरह से जख्मी हो जाता है, इसलिए तीनों को अलग होना पड़ता है। शैगी बस्ती में जाकर छुप जाता है, जबकि क्लिपर और गुस जंगल में। जब पुलिस को इनका खबर मिलता है तो पुलिस इन लोगों का पीछा करती है। क्लिपर को ऐसा लगता है उसने क्राइम की दुनिया को ज्वाइन करके बहुत बड़ी गलती कर दी है, इसलिए वो चर्च को ज्वाइन करने का डिसाइड करता है। चर्च जाने के दौरान एक पुलिस वाला उसे वहाँ देखकर शूट कर देता है, जिसमें क्लिपर की वहाँ मौत हो जाती है। दूसरी तरफ शैगी पुलिस से भागता हुआ अपनी गर्लफ्रेंड बर्निस के पास पहुंचता है, जिसके साथ वो जब गप पॉइंट पर एक आदमी की कार हाईजेक करके फेबेला से भागने की कोशिश करता है, तब पुलिस उसे भी मार देती है। यहाँ गूस लिटिल डाइस के पास पहुंचता है, जहाँ लिटिल डाइस गूस को शूट कर मार देता है और इसी के साथ यहाँ टेंडर ट्रायो खत्म हो जाता है। और अब समय है उन्नीस सौ सत्तर का। Rocket कॉलेज में पढ़ रहा है और उसे फोटोग्राफी का बहुत शौक है और वो अपने दोस्तों का फोटो खींचते रहता है। Rocket एंजेलिका नाम की लड़की को पसंद करता है, लेकिन एंजेलिका का टियागो नाम का बॉयफ्रेंड होता है। Rocket एंजेलिका को प्रपोज करने ही वाला होता है, द रेंट्स नाम का एक बच्चों का गैंग उसे परेशान कर देता है। वहीं दूसरी तरफ लिटिल डाइस अब बड़ा हो गया है। अब वो अपने आप को लिटिल जी नाम से कहलवाता है, यानी अब लोग उसे लिटिल जी नाम से बुलाते हैं। लिटिल जी अब फेबेला का एक बड़ा क्रिमिनल है और बीनी और कैरेट के साथ मिलकर एक बहुत बड़ा गैंग खड़ा कर देता है जो कि ड्रग्स को सप्लाई करते हैं। लिटिल जी बैनी से कहता है कि कैरेट को मार देना चाहिए क्योंकि वो बागी बन रहा है, लेकिन बैनी उसे कूल डाउन करता है। बैनी जो कि क्रिमिनल होता है उसे टियागो के कपड़े और उसके रहन सहन बहुत अच्छे लगते हैं। बैनी टियागो को बहुत सारे पैसे देता है और उसी के जैसे कपड़े लाने को कहता है। ऐसे में टियागो और बैनी में अच्छी दोस्ती हो जाती है। The rent नाम का जो बच्चों का गैंग होता है वो लिटिल जी के बनाए लॉज को नहीं मानते हैं और काफी उत्पात मचाते रहते हैं। एक दिन लिटिल जी अपने गैंग के साथ जाता है, द रेंट नाम के कुछ गैंग के मेंबर्स को मार देता है और बाकियों को डराकर छोड़ देता है। अब सिटी में थोड़ी शांति आ जाती है, लोग लिटिल जी को पसंद करते हैं। और अब हम यहाँ देखते हैं कि बेनी एंजेलिका को डेट करता है। बेनी और एंजेलिका अब ड्रग्स की दुनिया को छोड़ने का डिसाइड करते हैं। रॉकेट सोचता है कि वो हमेशा सिंगल और वर्जिन ही रह जाएगा। अब रॉकेट एक सुपरमार्केट में काम करता है और कुछ पैसे बचाकर एक कैमरा खरीदना चाहता है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि द रैंड गैंग वहाँ पर भी आकर उत्पात मचाने लगती है, जिसके कारण रॉकेट को उस जॉब से निकाल दिया जाता है। अब रॉकेट और उसका दोस्त बस से जा रहे होते हैं और सोचते हैं अगर बस कंडक्टर को लूट लें तो काफी पैसे मिल जाएंगे। जब रॉकेट बस कंडक्टर के पास जाता है जिसका नाम टेड होता है, तो वो उसे मार नहीं पाता क्योंकि टेड काफी अच्छा इंसान होता है। और अब बेनी की फेयरवेल पार्टी चल रही होती है और यहाँ पर बेनी रॉकेट को एक कैमरा गिफ्ट करता है, लेकिन लिटिल जी को ये पसंद नहीं आता है और ये इस बात को लेकर बेनी के साथ बहस करने लगता है। तभी ब्लैकी नाम का एक आदमी मौके का फायदा उठाकर लिटिल जी पर गोली चला देता है, लेकिन वो गोली बेनी को लग जाती है। मौके पर बेनी की मौत हो जाती है। लिटिल जी को लगता है कि कैरेट ने ही बेनी को मारा है। इस इंसिडेंट का पता कैरेट को चलता है। कैरेट अपने आप को खतरे में पाता है और इसके लिए वो ब्लैकी को मार देता है। लिटिल जी अपने गैंग के साथ कैरेट को मारने जाता है। तभी रास्ते में लिटिल जी को एक लड़की मिलती है और वो उस लड़की को छेड़ता है। लड़की लिटिल जी को गाली देके आगे बढ़ती है। ये बेइज्जती लिटिल जी को बर्दाश्त नहीं होती है और उसका पीछा करते करते एक सुनसान जगह पर पहुंचता है। यहाँ पर लड़की और उसका बॉयफ्रेंड नेट होता है। नेट के सामने लिटिल जी उस लड़की का रेप करता है। लिटिल जी नेट को जिंदा छोड़ देता है। बाद में लिटिल जी को रियलाइज होता है कि उसे नेट को भी मार देना चाहिए था और जब वो नेट को मारने उसके घर जाता है तब ये लोग उसके अंकल को मार देते हैं और ये सब में नेट बच जाता है। दूसरी तरफ कैरेट नेट को सहारा देता है और उसको रिवेंज लेने के लिए उस्काता है और ऐसे में ही एक गैंग वॉर छिड़ जाती है। नेट कैरेट के साथ मिलकर एक बैंक को लुटता है जहां पर ये लोग एक पुलिस ऑफिसर को गलती से मार देते हैं। एक दिन रॉकेट लिटिल जी और उसके गैंग का फोटो खींच लेता है, जो कि किसी आउटसाइडर को इस सिटी में आने की हिम्मत ही नहीं होती। और जब रॉकेट की ये फोटो एक रिपोर्टर के हाथ लगती है तो वो बहुत खुश होता है और रॉकेट को इंटेंट पर रख लेता है। ऑफिस में एक लेडीज रिपोर्टर रॉकेट को अपने घर पर डिनर पर ले जाती है और यहाँ पर रॉकेट अपना वर्जिनिटी लूज करता है। रॉकेट को अब ऐसा लगता है कि लिटिल जी उससे नाराज है, लेकिन लिटिल जी अपना फोटो न्यूज़पेपर में देखकर काफी खुश होता है। लिटिल जी जरॉन्स गैंग को गन्स देता है और कैरेट के खिलाफ जंग छेड़ देता है। अब दोनों में ही लड़ाई हो रही होती है। तभी एक लड़का जिसके पापा को बैंक रॉबरी में नेड ने मार दिया था, वो अपना बदला लेते हुए नेड को वहाँ पर गोली मार देता है और नेड वहाँ पर मर जाता है। इस मुठभेड़ में दोनों गैंग से काफी लोग मारे जाते हैं। इसी बीच पुलिस आकर कैरेट और लिटिल जी को गिरफ्तार कर देती है, जो कि लिटिल जी पुलिस वालों को काफी पैसे खिलाता है, लेकिन वो लोग और पैसे लेकर लिटिल जी को छोड़ देते हैं, लेकिन कैरेट को मार देते हैं। इन सभी चीजों का रॉकेट फोटो खींच लेता है। तभी वहाँ जरॉन की गैंग आ जाती है। वो बच्चे मिलकर लिटिल जी को मार देते हैं और अपने गैंग मेंबर्स का बदला ले लेते हैं। वहीं रॉकेट की क्लिक की सारी फोटोज काफी पॉपुलर हो जाती हैं। मूवी की एंड में हम देखते हैं कि रॉकेट अपने दोस्त के साथ सिटी में जा रहा होता है। द रॉन गैंग के बच्चे शहर में अपना रुतबा बनाना शुरू कर दिए हैं और यही सीन के साथ मूवी यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये मूवी पसंद आई होगी और हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.